सभी बच्चों को नमस्कार सभी मातापिता को नमस्कार सभी अध्यापक्गन को प्रणाम आज हम लोग पुन एक नए विशर पे चर्चा करने के लिए उपस्तित हुए हैं बहुत इंट्रेस्टिंग सब्जेक्ट है आज का मैथमेटिक्स तो हर समय इंट्रेस्टिंग रहा ही है उसे में हम चर्चा करेंगे संख्याओं के साथ खेलना तो अगर आप देखे तो जो पुराना हमारा सफर था हम लोग कभी फिजिक्स किये ना कभी पहुती विज्ञान को देख सब्सक्रान कर देखा कभी हमने बोटीनी को देखा मतलब जो पत्ति होतिएह से रिलेटेट है कि कभी पॉधों के बारे में अध्हिन किया हुष शारी छीजें भी अध्यन किया ठोड़ा साप प्रसी आगे आये हैं ठोड़ा सा गड़िद के बारे में थोड़ा सा एक चर्चा करते हैं फिर से जो आज अधिवेशन है बयाली सामा अधिवेशन है आप जानते हैं पहले भी हम लोग बहुत बार बता चुके हैं कि यह जो प्रोग्राम है आयटी इंदोर के द्वारा एक भारत स्रेश्च्वाद के तहट राष्टी विश्कार अभियान को आगे बढ़ाने के लिए हम लोग कर रहे हैं जिसमें हमारा राज सिक्षा केंद्र भोपाल मदद कर रहा है तो उस सिंखला में राज सिक्षा केंद्र क्या मतलब क्या उनका उद्देश है और कैसे बच्चे इससे बेनिफिट पाएंगे हमारे जो जो लोग जिन्होंने पहले भी बहुत अच्छा वक्तब दिया है भिन के बारे में तो उनके बारे में थोड़ा सा मैं बताऊंगा और उसके पहले मैं रावेंजी से चर्चक कहूंगा कि रिक्वेस्ट करूंगा बताएं और उसी में अगर जोड़ पाएं रावेंजी डाक्टर कुमार भॉपार जी और अननिनन के शहयोगी शाथ मैं आज बहुत-बहुत स्वागत कर रहा हूं आज के बक्ता डक्टर व्यत्व नहीं नहीं दिलिवबी हैं आप अराई भॉपाल में पतस्त थे मैं वाएं नाएट की टीम का जो हमारे अश्कार का जूड़ी हुई है साथियों विद्यार्थियों का जो नियमित रूप से इस कारकम में हमारे जुड़ते हैं और सुक्ता फुर्वक इस कारकम में बहुत सारी चीजें सीखते हैं आज बहुत यह रोचक बिशे दिया गया है संख्याओं के साथ में खेलना इसके इस पर बक्तब देंगे डाक्टर एक गर जी का बारे में संख्यप्त परिचे सर का परिचे तो बहुत बहुत लंबा चौड़ा है परन्तु मैं कुछ शार्ट में बतानी कोसिस करूंगा अपने साथियों को पील के विक्तियों को ताकि वो जाने की विद्यार्थी कि समझें कि यहां तक पहुंशने के लिए कि हमें किया क्या प्रयास करने पड़ते कैसे लोग होते हैं तो सब्सक्राइब हैं सिख्षा में पीएजडी हैं मैटमेटिक्स में पीएजडी हैं एक तरह से मुनला हमारे यह डबल पीएज़डी हैं और आपने और जो रिसर्च एक्सपिरिंस आपने किया है आपके पात रिसर्चश चिंड़क्ट किया है ट्वंटी आपके डिपार्ट्मेंट आफ प्रोग्राम आप ने कंड़क्ट कि ट्रेनिंग प्रोग्राम साथ आपने कंड़क्ट की हैं 27 और प्रदेश के विद्यारतियों की अपनी ग्यान की गंगा भाइंच ताकि हमारे प्रदेश के विद्यारती संख्याओं से केलना सीख सकें अगे के बक्तब के लिए बच्चों उनके पैरेंट्स का स्वागत करता हूं और मैं इस निवेदन के साथ करूंगा कि अगर आपके पास कौंपी और पेन हो तो मुझे लगता है कि इस बात में तो कि हर चीत तो आप नहीं देख पाएंगे लेकिन बाद में ये यूटूब के माध्यम से भी है तो बाद में भी वीडियो देखके आप इनके जो जिन समझ्चाओं पर मैं संख्याओं पर खेल लिए उपर चर्चा करना हूं कि आप लोग संख्याओं में कई चीजें पढ़ते हैं लेकिन उन्हीं चीजों को जो हम पढ़ते हैं तो अगर हम कुछ ऐसा क करें कि जो खेल खेल उन्हीं कांसेट को समझ पाएं तो जैसा कि यह मैं थोड़ा स्टार्टिंग बात करूंगा कि जिन चीजों से आप लोग परचित हैं सभी लोग हम प्राकिर संख्याओं के बारे में जानते हैं पूरवरती और परवरती संख्या हैं और चोटी संख्या बड़ी संख्या और हम मैथमेटिक्स पर डिखन संख्याओं के बारे में चोटी से समझ्चा पहले में जो कि आप देखेंगे कि देखने में तो लगता है क्लास दूसरी और तीसरी का कांसेट है और मैं चाहूंगा कि अगर हमारे साथ डाइट के लोग भी हैं तो एक इस प इन संख्याओं को इस ग्रीट के अंदर एक से आप तक की कहले हैं चोटे चोटे इन कार्ड को इसके अंदर रखना है ऐसे रखना है कि अगर हम कोई संख्या कहीं रखते हैं तो उस संख्या के पहले वाली और बाद वाली संख्या उसको कहीं से भी टच ना करें जैसे अगर परवर्ती संख्या है, ती, और उसके पहले वाली संख्या एक है, तो उसके चारो तरफ एक नंबर का कार्ड भी नहीं आएगा, मैं इसको एक संख्युत्त के करके भी बता देता हूँ, फिर आप करते रहीएगा, जैसे मैंने नमबर एका कार्ड उठाता हूं यहां से उठा कि मैंने इस कार्ड को यहां पे रख दिया अब इसके चारो तरफ कोई भी कार्ड दो नमबर वाला कार्ड नहीं आना चाहिए अब दो नमबर वारा कार्ड इसके चारत अरफ नहीं आएगा क्योंकि यहां भी नहीं रहते हैं तो हमारे पास दो नमबर कार्ड रखने का एक यह option बज़ता है कि इसको उठाके हम इस जगह पर रखते हैं अब दो नंबर हैं तो मतलब तीन नंबर का कार्ड इधर कहीं नहीं आ सकता तो हमको क्या करना होगा तीन नंबर के कार्ड को उठा के हम यहां रख रहे हैं हम चाहते तो इसको एक के पहले भी रह सकते थी यहां पर हम गणित में क्यों नहीं रख पा रहे हैं चूंकि एक जग कहीं से भी चार नमबर और चार के मतला अंगला नमबर पांच यहां पर तीन नमबर कहीं नहीं आ रहा अब हम उठाएंगे अंगला कार्ड चार नमबर को यहां रख देते हैं तो देखिए चार के उसमें कहीं नहीं आ रहा हम छे नमबर के कार्ड को देखिए इन दोनों जग और चार को हमने यहां पर रख दिया तो अब मुझे रखता है कि चार वाले कार्ड को मुझे इस तरह लाना पड़ेगा तो जब मैं चार को इधार ला दूंगा तो पांच वहां है तो छे नंबर का कार्ड मेरा यहां पर आ जाएगा फिर गड़वड़ा रहा है फिर मुझे इस प्रेक्टिस को करना पड़ेगा बार वार और इसका नियम जनरेट होता है कि ऐसे ब्वस्तित करते हैं कि सभी कार्ड हमारे आ जाते हैं मैं फिर से देखता हूं दो नंबर को मैंने यहां रख दिया तीन नंबर कार्ड को मैंने यहां उठाके यहां रख दिया चार किसी संख्या के पहले और उसके पाद का कार्ड उसके चार उत्रफ नहीं आ रहा है जिसमें अगर बहुत छोटी क्लास का है लेकिन हमाई साथ बड़ी क्लास की वह आंगे बढ़ रहा हूं कि यह पूरवर्थी और परावर्थी यहां पर मैंने एक से लेकि 8 तक के कार्ड लिय और जो हमारे कोस्ट में भी है कि परावर्थी पूरवर्थी परावर्थी संख्या क्या है उनकी बारे में जान जाते हैं एक छोटी की चीज़े इसके बारे हम सभी बच्च जानते हैं कि एक दो तीन चार पांच शे ऐसे नमबर जो होते हैं हमारे निच्राल होते हैं अगर अगर हम निगेटर नमबर और जोड़ दें तो यह हमारा बन जाता है इंटीजर मतलब सिंपल सा है कि एक से लेके डैट दो, तीन, चार यह नमबर हमारी तो बच्चों के दिमाग में अगर मैं कहुंँ यह भी एक अपने आप में अगर हम जोड़ देते हैं तो जाकि हमारा पूर्ट संख्याए बन जाती है जब इसमें हम निगेटर नमबर और मिला देते हैं तो यह हमारी पूरा संख्याए बन जाती है तो बच्चे आता कुछ फिर यह हम अपने स्कूल लेविल पे नमबर लाइन अगर मैं बात करूँ नमबर लाइन एक इतनी बड़ी चीज है इसमें बच्चों को एडिशन, सब्ट्रेक्शन, कुछ की बात भी हम कर सकते हैं स्कूल के अपनी हर्स है हर्स में इस पकार के हम नमबर लिग दिये हैं और पाजिटिव नमबर एक तरफ नेगेटिव नमबर और इसके भी नमबर हमसे बच्च्चत यहां है इसमें हम पैटर्न की भी कल्पना कर सकते हैं और इसमें हम बच्चे के सामने यह भी रह सकते हैं कि जीरो के जो हमारे दाएं तरफ के हैं वो पाजिटिव नंबर कहलाते हैं और जीरो के जो बाएं तरफ के नंबर हो तो हमारे निगेटिव नंबर कहलाते हैं इनिको अगर हम सब्सक्राइब उसमें नमबर के फार्म प्राइब के लिए या कौन्ट कर लेते हैं और जब इसमें हम इस साइट की काॉंट कर लेते हैं तो अगर हम इस तरह कि नमबर लाइन हम अपने स्कूलों मेंज हम और पैरंट्स भी चाहें तो घर में आस पास एक बड़ी सी बच्चों के सामने चलो तो बच्चे घर में भी इस तरह है कि सिंपल एडिशन सब्ट्रेक्शन पर जंपिंग करना चलो टू-टू में जंप करिए थ्री-थ्री पर जंप करिए तो एक पैटर्न की तरह भंपर सकते हैं तो यह एक सिंपल जानकारी है इसी तरह जो है कि भाज संख्याएं क्या होती है अभाज संख्याएं क्या होती है कि भाज अभाज संख्याएं वो होती है जो सिर्फ एक से और अपने आप से ही करती है यह सभी हम जानते हैं भाज संख्याएं जो होती है जो एक अपने के लावा किसी और संख्या से विकरती ह इसे हम बाद संख्या कहते हैं तो इसी तरह से हम समसंख्या बीशम संख्या गुनाज गुनखन्खन ओर qamon factorial और उन जो उनके गुनखन होते हैं इन उन उन एक व्菜 Carson और उनकरन आपन्या करने क्वारे में हम लाइन को संख्या क्रेंगे बच्चों को एक लाएंस अगर हम खड़ा कर दें और बच्चों के तरफ से बोलें चलो आप एक तरफ से गिंती बोलना चालू करो तो बच्चा पहला बोलेगा एक, दो, तीन, चार ऐसे बोलेगा फिर कहा दीजे कि हर दूसरे नमबर का बच्चा या अल्टरनेट बच्चे पहला बच्चा वहीं खड़ा रहाग sorry abbiamo या इस तरह बच्चे खड़ाएंगे उसके बार उभर उन्हों को एक थीन ऺूट शाट नौ बच्छ खड़े मिलेंगे अधर देखेंगे बच्चे को चुकिया व्याद है दो चार-शह आट सबस्क्राइब बच्चों कह सकते हैं जो एक तीन पांसाथ हैं यह हमारी विशमसंख्या थो चार छभी हमारी समसंख्या है तो जब बच्चे इन चीजों को जानने लगें भी थे खेले करा सकते फिर और भी देखिए बहुत छोटे लेवल के चीज है लेकिन मेरा यह कहना है क बच्चों को आता भी हो इसमें हम एसस्मेंट भी बच्चे कर सकते हैं बच्चों को गोल घरे के चाहँ तरफ खड़ा कर दीजिए नियम बता दीजिए कि मैं आप सब बाहर खड़े रहेंगे अगर मैं समसंख्या बोलूंगा तो सभी को कूल के गोले के अंदर आ जाना है बच्चे पैरेंट्स के साथ अगर हमारे पैरेंट्स भी जुड़े हैं ऐसे अगर एक्टिविटी मैं अपने घरों के आसपास जगह होती है करवाएं तो बच्चों को आनंद आता है इसमें और भी आप जोड़ सकते हैं कि मैं समसंख्या बोलूंगा बच्चे वहीं बैठ कि अब मैं कुछ बात ने करता हूं कि जो हमारा जो नंबर के खेल की बात है चोटे से चूटे यह हम स्कूल लेवल पे या कुछ पत्थर कलेक्ट कर लें अब आप देखें कि मैंने च्छै इस टोन यहां पे लिया है या आगर उन च्छै पत्थरों को हम कितनी प्रकास से ज जमाने का मतर्व सुन दर्था भी हमें देखें तो देखिये अगर हम इन च्छै मारवल पत्त्र और जमाते हैं तो देखिए समीड घ़त-ंदर कर सकते हैं does नमख़ों ददम में मतलब हर पंक्ति में दो पत्तर रखेंगे तो देखिए जो अब इस तरह हम देखते हैं कि इस तरह हम देखते हैं कि इस मतब मैंने 6 लिया अब बच्चों को दे आठ देखें कितने प्रकाश जमा सकते हैं क्या बच्चे पहले तो इस तरह अगर बच्चे के अंदर जो एक मैथमेटिस्त में सोचने का और कितनी प्रकार के पैटरन बन सकते हैं यह सब चीजों के बारे में उसको जानने का मौका मिलता है अब यहां पे हमने एक बड़ी चोटी सी संख्या ली है चार अब चार को हमने पहले एक से भाग दिया तो हम पच्चों के सामने जरूरी रही है अगर मेरे करते हैं कि भाग फल चार आता है से जीरो बचता है दो से डिवाइट करते हैं पूरा पूरा भाग चला जाता है से जीरो बचता है तीन से डिवाइट करते हैं एक बार जाता है लेकिन एक से बचता है मतलब भाग पूरा पूरा नहीं जाता है इसमें से बचता है जब हम चार One into four करते हैं तो यह four जाता है फिर two into two करते हैं तो फूर जाता है फिर two into one क्योंकि भाग नहीं जाता इसलिए चार के बराबर नहीं हो गा अगर आगर इसमें 6 जोड़ेंगे तब होगा तो पहला नमबर दूसरा नमबर और चौथे नमबर यह संख्याएं पूरी तरह से एक से दो से और चार से विभाजित हो जाती हैं तो हम इस प्रकार हम कह सकते हैं कि एक दो और चार जो है संख्या चार को विभाजक है या हम एक सरल भासा में कह सकते हैं जो ये हैं चार की जो दो से दें पिर तीन से दें फिर चार से दें फिर फ्र पांच से प्रारम में तो बच्चों को आनंद भी आता है और बच्चे जो हैं जिनी तो हम गुरंखन का एक बहुत डिपकल सा मैथड बताना चालू कर देते हैं और बच्चें को समझने में प्राब्लम आती है तो इस प्रकार हम सिंपल गुरंखन कैसे निकालें उसके बारे में बता सकते हैं अब एक बहुत ही छोटा सा अगर आप देखेंगे कि हमारे बुक्स में इस प्रकार का एक प्रस्ट दिया है इस प्रस्ट में क्या है एक से सो तक्की संख्याएं अगर सिंपल साय बच्चे को दे दिया जाया है अब जब बच्चा एक सब्सट की अधिक बच्चा इंस चारड को देखे आराम से बता सकता है कि इसमें कौन सी शंप छलो तुम kg मेंगोर लगा दो और सम संख्या नहीं चत्र दो यो तो बच्चे बड़ा फास रोकर काम करते हैं कि कहां ऑला लगे àsम करते हैं क्लावब करते हैं अब लिए संख्या अब देखिएगा इसी चार्ट के माद्यम से हम अभाज संख्या को बच्चक स्वयम कैसे कर पाएगा तो हमने एक चीद पड़ी है कि जो अभाज संख्या होती है उसके दो ही गुरंखंड होते हैं या तो एक होता है या वो स्वयम संख्या होती है और जो भाज होती है तो वह है एक संख्या और बी गुर्ण खंडुस के उस्सक्ति हैं यह सबसे बड़ी प्रसन हमारे सामने है कि एक किसमे आएगा तो देखिए एक जो है ना वो भाज में आता ना उसको हम अभाज में लेते तो चुकि एक हम नहीं लेते हैं तो एक को हमने क्रास कर दिया आहाता है पहले संग्ष्छा उताती हैं दों को हम ने गोला लगाई और तो ने जितने भी गुणाğत है तो मतलब दोस्ग है उनघ्शाओं को काते हैं तो पहले में बच्चने दो में गोला है हब दो तूर चार चार में क्राश लगाएगा। दो त्यम्हार स्थाल ख्यार बॉक्षज द यह लिखें बारा चौदा। जहां पर दो का पहाडा बन रहा है सब में घृच्छ लगा देगा बच्च्छ पिर उसके आगे अंग्ली चाह रहा है। से क्राश लगाते हुए चला जाएगा अंडर अंगली संख्य आती है तो तीन में गुला लगाएगा अब तीन के जितने भी गुणन घंड़ो गुणाज हो सकते गुणाज मातीन का पहाड़ा तो देखिए फिर हम तीन के पहाड़े में तीन दूना च्छे च्छे को क्राश लड़ा सकते अडान तीन तर्काई 9 तीन च्छे को 12 तीन प्चे 15 तीन संख18 त depths एच्छे कर देंगे तो दो क्राश दों में गोळा लग गया 3 वकास के बार अंगला नंबर आता है अमारा तो इस तरह हम दो से देखा फिर पांच से देखा अब चुकिए में आल लेडी क्लास लग चुगा है फिर हम देखें करेंगे साथ से तो साथ दूना चुदा क्राश लग गया था साथ तरी के सब्सक्राइब पर आंके बढ़ते जाएंगे देखें अगे लास्न बरते जाएंगे तो हमारे पास एक संख्या मिलेगी जिनमें सिर्फ गोले लगें दो तीन पाँच साथ के बाद आपको मिलेगी ग्यारा तेरा सत्रा ऐसी संख्या जिनमें बोले लगें तो यह संख्या हैं अपने अभाद संख्या हैं तो बच्चे आराम से इस एक्टिविटी को करके अभाद संख्याओं के बादे में जान सकते हैं कि दो, तीन, पाँच, साथ, क्यारा, तेरा, सत्रा, उनेश, तेश, एकतिस, पैतिस, सैथे, ए पैतिस नहीं है, इसमें, पैतिस क्लास हुचे, सैथे, तो यह संख्याएं हमारी अभाज संख्याएं, तो इस प्रकार की टेबिल हम बच्चों को दे सकते हैं बनाके, या हम इस बोर्ड में यह संख्याएं लिख दें, जरूरी नहीं संख्याएं में इस प्रकार लिखें, संख्याएं कैसे भी लिख सकते हैं, और जब बच्चे करेंगे, तो बच्चे इसमें सामका जानकारी, बिसंकी जानकारी और अभाज संख्याओं के बारे में बच्ची जानकारी हुआ थे कृष्ट कर सकते हूं है फिर का ओभ एक छोटा सा खेल है को ने सभी बच्चे गूल हुँर लाए ँसा हमारोन के प्रशाद के चाहिए कि जिस बच्चे के पास जसे घृंति चलओंगी एक दो तीन आएगा तो टीन आएगा जिस बच्चे के पास तीन नहीं बोलेगा वो तो मियाऊँ बोलेगा या तो मियाऊं दो ताली बजा दे बतला उसको संक्यानी बोलनी हर तीसरे अभब की नमबर का बच्चा ऐसे करेगा तो दिखिए एक दो बोलने के बार तीन नमबर वाले बच्चे को तीन ने बोलके को बोलना है म्यां अंगला बच्छा बोलेगा चार उसके आंगे का बच्छा बोलेगा पांच पर पिर कुकी हमने का तीसरा थे तो शेट जden पर जिन बच्चों ने म्यावव भूला था उनको कह दीजिए आंगे निकल के खड़े हो जाए तो आप देखेंगे तीन नमबर का बच्च सब्सक्राइक मैं तो देखेंगे आगर देखें देखें पैंटा ने मिल रहा है और हम अपनी साधारन भासा में कहें कि तीन के गुणाज हैं तो तीन के गुणाज मतला तीन चैनल बारा पंद्रास पांच यागरर आगए तो देखेंगे आपको 2 चार नंबर प्पेदी नंबर गव lira लेकर प्रान धोंर संख्याए थी जो संख्याई बोल रहे थे एक, तीन, पाँच वो भी संख्याई थी तो हम अब बात आती है कि इसी में अगर आप देखें हम यह भी कह सकते हैं जो बच्चा म्याओं नहीं बोलेगा या सही संख्या आने पर ताली नहीं बजाएगा वो बैठ जाएगा वो आउट होता जाए सहाएगा तो इस कढ़्वित को करवाने से देखए बच्चे को बच्चोंbiken वोच्हों का एक सोवाबी चीज है खेल खेलने को मिले लेकिन जो हमारे कोर्श में गुनध्षा बच्चे में ऑनन के बारे गुनध्र में समसंख्याऊं के葉 बारे में तो में अगर हमारे बच्चे जुड़े हुए हैं तो बच्चे अगर समझ रहे हैं तो मैं चाहूंगा कि जब कर आप इसकूल जाएं तो एक बार दो के दो में मियाओं बोलवाईएगा पर तीर में मियाओं बोलवाईएगा फिर होगे चाहिए हम खुब अपने से बनाना यह भी कर सकते हैं। यह भी कर सकते हैं कि दूफरे नंबर वाला बैठा बेट जो है वो नंबर न बोल कर बैठ जाएगा वही तो बैठे रहेंगे जो बैठें बोले थे नंबर आगे खेज़को जाएं तो यहां पे be सब्सक्राइब कर सकते हैं अब चोटा सा उसी में मैंने अकसर यह देखे बड़े छोड़ चोड़ प्रसनाते हैं और मैं कहूंगो स्कूल के ग्राउंड में अगर हमारे पास जगह है सिम्पल सी मैंने कुछ ऐसे सीधिया बनाई यह सीधियां है और उमने नंबर बढ़ा एक दो तीन हमें बहुत सिधिया नहीं बना लेकिन जमीन पे कुछ लाएने खीच के ऐसे नंबर जन्रेट कर लें एक से अथाईस तक की सीधियां हैं इसमें एक समस्या हमने जन्रेट बड बिल्ली है तूर डिया में ऑचेया ही करने के छोधा बैठा हिए चीम नंबर में बिल्ल्यू को इस्टोडिया सुनाते हैं तो क्या नियात में भी स्टोडिया हो सकती है अब त्यक्षिक है देखिए जो बिल्ली है एक बार में 3 खाने जम्प करती है मतलब अगर चार में है तो 5 6 और 7 में पहुँच जाएगी चयार मतलब है तो ऑफ चूह क्या करेगा उसने चूह क्या करता है नीचे अब इसमें पता लगाना है कि बिली चूह को खा पाएगी या चुहा जो है बिल में जाकर घुज जाएगा तो इस के लिए बड़ी छोटे-छोटे प्रसन है पहला प्रसन देखिए दिया हुआ है वे खाने जिन पर चूहा कूनता तो चूहा एक बार में दो खाने कुंता है तो 14 में है तो देखिए वह एक बार में जब कुंदेगा तो 16 नमबर के खाने में जाएगा जब दोबारा कुंदेगा 16 फिर 18 में जाएगा फिर 20 नमबर के खाने में जाएगा फिर 24 में इस तरह वह साथ बार में 28 में खाने में दिये कि पहले वह 14 से कुझे गा दो जब तो 16 में आएगा तो देखते हैं तो चूआ जो है इस प्रकार कुंता तो बिल्ली कैसे कूंती है तो बिल्ली का अगर हम देखें बिल्ली तीन नंबर में थी जंप करती है तो तीन के बाद वो 6 में जाएगी फिर 9 में जाएगी फिर 12 में जाएगी फिर 15 तो इस तरह वो आगे बढ़ती है अब बात यहां पर आती है कि वो खाने जहां पर चूहा और बिल्ली दोनों एक साथ है मतलब पट्टिकलर में को सीड़ी वहां पर आएगी तो हमें देखते हैं कि इसमें 18 नंबर करें बन सकता है तो देखिए साथ नंबर के खाने में बिल्ली है 24 नंबर पर जाती इस वार जंब करके और 27 लेकिन चूहा साथ नंबर पर 28 नंबर की सीड़ी में पहुंच जाता है और जाकर प्रकार से बिल्ली चूहे को नहीं खाए पाएगी तो यह छोटा सा प्रस्ट है इसको हम generate कर सकते हैं हमने कहा आप कह सकते है कि चार जंप मारेगी जब वो चार जंप मारेगी तो चूहे को खापाएगे कि नी खापाएगी तो यहां पर एक सिंपल देखिए यह multiples generate हो रहे हैं यहां पर जो जिनको हम गुणज बोलते हैं और बच्चा कल्कुलेट और देखिए जांगे चल करते हैं जो कामन मतलब मुद्धेश होते हैं वो सब चीजें इसके मादे हम से हम परस्णावली के मादे हम से हम कर सकते हैं अब यह एक बहुत छोटा सा है कि सिंपल सी हमने देखेंगे के बड़ी चोड़ी सी ग्रिड बनाई हमने दस बाई दस के टेबिल है हम ऐसी टेबिल बच्चों को भी बोल सकते हैं कि वह बच्चे देखिए खाना छोड़के एक से लिगा कि दसता के नमबर लिखें इदार और नमबर लिखे हुए हैं इदार एक से दसता हमने क्या किया है पहले एक नमबर लिखा है तो एक में हमने क्या किया एक दो तीन जैसे एक पकाशे पहारा किसे एक दूना दो एक त्याएं तीन एक चको चाह तो जितना एक के पहारे में आरे हैं सब को हमने कलर कर दिया अब हम कलर कर दिया पर आठ को दस को अब तीन में हर तीसों नंवर को हम कलर करती हैं चार में ऐसे कछल अमक कर दिया ति जब इसको कलर कर इस टेBLE को बनाते हैं तो देखते हैं अगर हम 20 त躾 देखते हैं तो जो यह हो हमारे बाह्यत से दाएं धरते यह हमारे गुलन खंड रोते हैं जैसे मैं कहूं कि एक के गुलन खंड तो यहां पे अगर आप देखिए एक नमबर कलर किया हुआ है, दो सपेथ है, इसलिए कलर नहीं माना जाएगा, तीन, तो तीन की गुरंखंड, एक और तीन हो गया, चार की गुरंखंड में, एक, दो, चार, पांच की गुरंखंड में, एक और पांच, तो जब हम 22 से दाएं तरफ बढ़ते हैं, तो हमें उस स गुरंखंड, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ऐसे हम बात करें, दो के गुरंखंड, तो दो, दूना चार, दो त्याएं छे, तो चाको आठ, दो पच्चे दस, फिर तीन, छे, तो ये अपने आप में जो चीज़े हैं, अगर हम बच्चों को इस प्रकार की एक्टिविटी देते हैं, बच्चे खुद गुनाज और गुरंखंड की देवी जनरेट कर सकते हैं, ये हमने दस तक्की बनाई है, बच्चे चाहें तो इसको अंदा तक्की बना के देखें, और ज्यादा हमें गुरंखंड के बारे में जानकारी मिलेगी, तो इस तरह हम एक्टिविटी करा सकते हैं, और खेल-खेल के अमाध्याँ से बच्चे गुरंखंड निगाव सकते हैं, ये जोतनी भी चीज़े मैं चर्चा कर रहा हूँ, अगर आप देखेंगे, कोई बाहर की चीज़े नहीं, ये कहीं न कहीं हमारे किताबों में दी हुई है मैं उन्हीं चीज़ों को लेके आया हूँ आपके बीच में, अब अंगला एक बड़ा सिंपल सा है, कि हम एक ऐसा चार्ड पेपर ले लें, चार्ड पेपर में दस बाई दस का ग्रिड है, एक से लेके सो तक की संख्याएं लिखी हुई हैं, फिर हमने एक दो के मल्टिपिल का ग्रिड बनाया है, तो दो के मल्टिपिलिस ग्रिड में हमने क्या किया है? थोड़ा वहां से दिखने में प्राब्लम हो री हम बता दूँँ हर दूफरे नंबर के ग्रिड में ये जूआ है, छोटा, पिर चैगच, दो का है, आँठ, ऐनको मैंने यहां से कट करके मैं होल होल किया है तो इस सब्सक्राइब कर देना है उसमें होल कर देंगे इसके देखिए जिसको मैंने बनाया होल करके आपका सीट है अगर इसमें मैं दो के होल वाला कार्ड रखता हूं देखिए उठाके रखता हूं इसमें लाता हूं यह देखिए तो देखिए चुकि यह होल वाला था बाकी संख्याओं को यह कारज धंक लेगा और आपको सिर्फ 2, 4, 6, 8, 10, 12 यही नंबर दिखेंगे क्योंकि मैंने जिसमें एक से लेके 100 तकी संख्याओं लिखी थी उसी के ऊपर मैंने इस कार्ड को रख दिया है अब मैं इसी प्रकार 3 के लिए हर तीसरे नंबर पर होल कर लीजिए यहां पर 3 पर 6 पर 9 पर 12 पर 15 पर 18 पर इसी प्रकार अब देखी यह संख्या है अब मैं इसको उपर होल वाला कार्ड रखता हूं तो क्या होता है सबी ढग जाएंगे 3, 6, 9, 12, 15 तो यह बच्चों को अपने आपने 3 के उसको गुणाज मिल जाएंगे होल करने के ऐसी एक्टिविटी हम बना सकते हैं फिर इसी प्रकार हम 4 का मतलब हर 4 नमबर पर हम होल करके बना लें 4, 8, 12, 16 पर और इसी प्रकार हम जब इस कार्ड को लेंगे और इसको उपर 4 में जिसमें हमने होल किया रखते हैं तो आप देखेंगे कि यहां पर स्रिस्तंक पर 5, 10, 15, 20 पर करेंगे और फिर अब देखें इसको पर हम 5 बाला कार्ड रखते हैं तो देखी यही संख्याए बैस्ती हैं यह संख्याए जो है 5 की बढ़ाच है तो मैंने फिर से इसको रिपीट कर दूँ कि एक मेंन कार्ड में 117 तक ही संख्याए रहेंगी हम 2 के 3 का बनाएंगे तो अंगला कार्ड लेंगे उसमें 3, 6, 9 में हॉल करेंगे 4 का बनाएंगे 5 का बनाएंगे जो संख्याए बनाना चाहिए तो यह तो अभी हम यूज कर रहे थे अलगला कार्ड थे अब हमको एक सास्थ हमको दोनों को I'm gonna 2 और 3 के कामन गुदा करना है क्या है तो देखिए पहले हम वही कार्ड रखेंगे, हम एक कार्ड लाएंगे दो वाला, दो के गुनाज का, इसको उपर रख दिया, अब हम जिसमें तीन के गुनाज हैं, वो वाला कार्ड लाते हैं और इसको उपर रखते हैं, ये देखिए, अब दो और तीन के गुनाज के कार्ड कौन सा है सबसे छोटा कामन संख्य कौन सा है तो देखते हैं च्छै और इसी च्छै को तो हम बोलते हैं कि लगुत्तम समापवर्थ है तो अगर यह होल वाले कार्ड हम बना लेते हैं और इस पर हम करवाते हैं तो बच्चे बड़े आसानी से इन चीजों को अब देखिए मैं 123 के वारे में बात करता हूँ पहले मैं बाला कार्ड रख लिया अब मैं दो वाला यहीं संख्य बचेगी इसी को उपर मैं तीन वाला कार्ड रख दोँगा अब इसी VAN COUPAR चार वाला कार्ड प्र तो दिखीहा निकलकर आती तो आपको 12 24 36 तीनों के कामन जो मấtियुम में इस जो तो छोटा आफा है तो 12 है अब को आपका लगुत्तम पम बार्द बन जाएगा अब मैंने इसमें 2 3 4 5 को ले लिया देखिए 2 वाला कार रख दिया इसी गूपर 3 वाला कार इसी गूपर 4 वाला कार इसी गूपर 5-5 वाला कार रखने पर एक 60 मिल रही है चुक्कि हमारा ग् अर्शी में ये लेगा तो इस प्रकार के हम संख्याय हिंगी तो इस प्रकार हम कामण बलی गुणाज निकाल सकते हैं यह और इस प्रकार के गार हम कामड जनरेट करने हैं तो मैंने अभी तक सिंपल सी बात कि कि बच्चे ृट गुणद गुणन घृण और उनम्में अगर दो संख्या उनके कामन काउन से फैक्टर सबंग रहे हैं और उनमें सबस्क्राइब क्षोटा काउन सा फैक्टर है उसको हम कहते हैं जो लगो तम समाप वरत वोलते हैं लिस्ट कामन मल्टिपिल्स बोलते हैं मैं इसकी जगह पर मैं कुछ चीज़ां भी छोड़ रहा हूं चुकि टाइम कम पढ़ेगा मैं आपसे इस समय बात करने जा रहा हूं इसको भी न करते हैं जो हमारे लिए सबसे यह देखिए अक्सर प्राप आती है लगो तम समाप वरत इसके बारे म मैं आज चर्चा करूँगा और मैं बच्चों से भी कहूंगा कि हम इसको इंगलिस में बोलते हैं ल सी एमम का मतलब होता है मल्टिपिल्स जिसे हम बोलते हैं गुनच लूटा चल रहा हूंगे में लश्यंग को लस्यंको एपका मैं सील की तरफ पढ़ूँगा तो अगर हम को मतलब निकालना है तो सबसे पहले हम मल्टिपिल से निकालेंगे मल्टिपिल मीस गुणाज निकालेंगे गुणाज निकालने के बार हम क्या करेंगे सी में आएंगे सी का मतलब कामन मतलब जो भी हमने मल्टिपिल से निकाले मने गुणाज निकाले फिर उन गुणाज में माने जो भी संख्याएं उनमें कामन कॉंट से हैं माने दोनों में मनें उभाइनिस्ट वो लेंगे और उन उभाइनिस्ट में लीष्ट सबसे छोटा कॉंट सा है तो यह होता है लगुत्तम समाप वर्थ मैं फिर कहता हूं पहले हम LCM में क्योंकि मैंने करा थोड़ा सा मल्टिपिल्स तो पहले हम M का मतलब होता है गुणाज आप अपना लिख लिए लास लगुत्तम समाप वर्थ को इसको मतलब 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 गुणाज निकालना है पहले उसके बाद जो दोनों में उभाइनिस्ट है लेंगे दो या तीन है और उमें सक्षिश चोटा है यह हो इंग्लिस में लिखा में हिंदी में बात करते चल रहा हूं च्छे के गुणाज क्या होगे च्छे बारा च्षट्री अठारा च्छच्चव चोविस च्पैंचे तीस इस त्रेम बढ़ते जाएंगे इसी प्रकार हम निकालेंगे नो के तो नो अठारा सब्ताइस चत्ति त ने कहा हम हमंगे दोनों में कुंण ट क्या है तो कामण देख़िए कामण में हम आरे हैं अठारा देखी दोनों में 18 है 36 देखी दोनों में है फिर इसके बाद 54 है फिर आंगे होंगे तो इस तरह हमने इन में से कामन निकाल लिया अब कामन में मैंने का सबसे छोटा least अल लिस्ट क्या है 18 अब वही 18 जो है आपका लगुत्तम समाप वर्थ है तो इस प्रकार अगर हम बच्च चोटा अगर हम इस प्रोसेस को बच्चों को और मैं यह नहीं कहता आज पढ़ा दिया कल बच्चे स्कूल में आए मैं बार बार कहता हूं जरूरत है इसमें प्रोसेस पे चर्चा करने की हां बेटा बताओ लगुत्तम समाप वर्थ में क्या निकालने बच्चा बोले सर पह एक हमने तरीका देखा फिर ये माधवना गुरंखंड क stuffs बेटसे कि हम क्या करते हैं इंक। और गुरंखंड निकालने के वार पहले हम क्या करते हैं जितने जोड़े मिलते हैं जैसे इसमें देखेंगे तो हमको एक जोड़ा मिल रहा है एक का दोनों में हैं और एक जोड़ा मिल रहा है तीन का तो जितने जोड़े मिलते हैं यह यह देखिए सबसे जरूरत है यहाँ प बचते हैं उनको लिख लेते हैं तो हमने एक ले लिया तीन ले लिया और अब यहां पर दो और तीन बचा उनको लिख दिया और सभी को अगुणा कर दिया तो जो संख्या आती है वो हमारा लखुतम समापवर्थ होता है तो पहला मेथड मैंने बताया कि LCM की आउधारणा हम कैसे समझें दूफरी बात हमने की कि हम गुर्णखन बेसे कैसे निकालें अब यह तीन का है तीन में है हमको गुर्णखन निकालना है फिर इनमें हम कामन देख लेंगे अब इसमें देखे जो हमारे सामने एक confusion आता है कि हमने कहा कि पहले हम courses करें कि तीनों में मिले जब ती कमंने लगते हैं अब हेहां फिर दो ने थिकल कामन अधर चाहिए तो इसके बाद कोई नहीं मिले थे तो जिनमें तेनों में मिले और और जो बांकि बच गए हैं को लिख लेंगे और उनको को multiply गुणा कर देंगे तो जो भी संक्या प्राप्त होगी वह हमारा लगुत तम समापवर्थ होगी तूफरा है यह हमारा जो हम कहते हैं गुलनखंडविश से एक साथ तीनों को लेके करते हैं तो इसमें मैं जाद चर्चाना करके मैं और आंगे कुछ चीजों पर बात करूं होगा यह देखिए यह नया मैथड़ है जो साइद आपको अपने आप में नया लगेगा कि लगुत तम समापवर्थ निकालने की करने भी दी जैसे हमको 240 और 742 संख्याइं में लिए इनकर निकालना है तो पहले मुझे लगता है कि यह तो सबको मानूंगा अगर जीरो हो पक्का है कि यह 10 से भाग चला जाएगा तो हम दोनों संख्याओं में से 10 कामन ले लें तो हमारी संख्याइं छोटी हो जाएगी यहां 10 निकालेंगे तो 24 बचेगा यहां निकाल लेंगे क्योंकि इसी 10 का अगर गुना कर दें तो यह 240 हो जाता है और यह 740 अब 10 ले लिया ह फिर देखिए 24 और 74 है फिर देखिए अभी लग रहा कि दो बाहर निकाल सकते हैं कि हमने दो बाव निकाल लिया अब देखिए 12 और 37 इनमें से कोई भी हमें कामन नहीं मिल रहा तो ऐसे हम लिखेंगे 10 गुने 2 तो है यह 20 हो गया 12 और 37 तो 20 गुने 12 गुने 37 इन तीनों का गुना कर देंगे तो आपको लगुत्तम समाप वर्थ मिल जाएगा तो बड़ा सिंपल एक नए धंका मैतड है और मैंने देखा यह हमारी किताब में नहीं है तो अगर हम इस मैतड को भी प्रमोट करें बच्चों के सामने और इसका सबसे बड़ा उपयोग है जब हमारी ब बहुत है तो ऐसे मैं इसको बाहर निकाल कर रख लिए 27 और बचा अब 27 और बहुत्तर में देखें दोनों में 3 का निकाल सकते हैं बाहर तीन ले लिए नौ और चोविस बचा अभी नौ भी तीन से भाग चला जाएगा तीन ले लिए तीन और आट बचा अब तीन और आट दोनों में कोई उभैनिस्ट नहीं है तो इस प्रकार हम लिखेंगे 31 गुणे 3 गुणे 3 गुणे 3 गुणे 8 और इन सब का गुणा कर हमारा 271 और 72 का लगुत्तम समापवर्थ होगा अब एक और मैसर है कि जो हम स्कूल में बच्चों को वही मैंने कहा है एक ग्रेड बना बच्चों को हम कहें दिये कि चलो ग्रेड बनाओ या हम बोर्ड में बना दें दस वाई दस का ग्रेड सौतक की संख्या है फिर इसके ब आठ दस बाड़ा चौदा ऐसे बनाते हुए चले जाएंगे मैं जादा दूर तक नहीं बनाया कुछ छोड़ दिया हूं इसको बच्चे अपना करेंगे आंगे और ऐसे दो के गोला बनाएंगे फिर हम इसके बाद आएंगे चार पर तो हमने यह तैक लिया कि चार में हम क् गुणा के चार है इसमें तो चार के गुणा जब हम लेका लेंगे तो इसमें हम वर्ग बनाएंगे इसमें तो देखिए हमने चार में लगाया 4 चार दूना हाट चार त्याईं 12 चार चको 16 चार पंचे 20 चार चंग 24 ऐसे हम करते हैं चले जाएंगे इसके बाद आती है हमारी संख्या 6 6 के लिए हम एक तैक यह कम त्रिबुज बनाएंगे तो 6 6 दुना 12 6 त्रिक 18 6 चोग चोविस 6 पंचे 30 ऐसे करते हैं तो अगर आप देखेंगे इसमें कुछ ऐसी संख्या है जिसमें सिर्फ गोला बना है कुछ ऐसी संख्या है जिसमें सिर्फ ब्रत बना है कुछ ऐसी संख्या है जिसमें गोला और चत्रफुज बना है कुछ संख्या है जिसमें गोला त्रिबुज बना है कुछ संख्या है जिस लिए तो हम पहचानते हैं तो देखते हैं कि इसने गोला व्य वर्ड वो कुंसी है इसमें 12 है तो जो 12 है हमारा दो चार और च्छे का लगुत्तम समापवरत होगा तो मुझे लगता है कि ऐसी चीजे अगर हम बच्चों को और मैं हमारे बच्चे जुड़े हैं अगर बच्चे सुन रहे हैं मेरी बात को या उनके पास बाद में यूट्यूब के रहेगा उससे अगर आग देखेंगे और इस प्रकार की टेविल बना के आप खुद देखिएगा तो आपको मजाएगा यहां जुरूरी हैं कि आपकी ब्रति हीरियोज करें या चत्रभूज आपको जो भी चिन्य बनाना हो आप पूरी तरह से सुतंत में और आप उसको बना सकते हैं अब एक और मैथर देखिए हमको हैंडान एक्स्पिजेंस पर बात है जो हम टीचिंग लर्निंग मटेरियल की बात करते हैं कि हमको अगर तो इसको भी हम चाहते हैं कि इधर की साइट भी 6 हो जाए लेकिन तो हम क्या करेंगे इसी को उठाके एक बार और पेस्ट करेंगे अब देखिए यह भी 3 हो गई और यह हो गया 6 अब यह 6 भाई 6 का हो गया तो देखिए हम 3 और 6 का जब निकाल रहे तो यह 6 जब समान आ जा अगर थोड़ा समझ नहीं समझ में आए अंगले वाली एक्टिविटी सी किए मैं दुखा दिखाता हूं 6 और 9 हम क्या करेंगे 6 वाई 9 की ग्रेड लेंगे 6 इदा देखिए अंक्तियों में है और 9 इसमें कालम है तो यह 6 है और यह उपर 9 है अब हमको 6 को मतलब छोड़ा है तो हम इसमें क्या करेंगे सेम साथी ग्रेड लाके बगल में लाखेंगे अब रखने के बाद क्या हुआ हुआ हम देखते हैं कि यह 12 हो गया यह 9 है तो हमको क्या करना पड़ेगा इसके आंगे बढ़ाना पड़ेगा तो अब हम क्या करेंगे दोनों को लेके हम बगल में प तो देखिए जब पेस्ट करते हैं तो देखते हैं कि यह भी अठारा हो गया तो छै और नौ का जो लगुत्तम समापवर्थ है वो अठारा होगा तो इस प्रकार हम एक्टिविटी करा के हम लगुत्तम समापवर्थ की अधारना को अगर हम क्लास में आज एस सिक्षट टीच क और अपने साथियों के साथ भी शेयर करिए अब आता है एसको बोलते हैं महत्तम समाप वर्तक यह अंतर भी बहुत इसपस्ट करने की जरूरत है तो जैसा हमने LCM पर बात किया ऐसे हम बात करेंगे highest common factor तो यह तो ऐसा होगा लेकिन हम काम होई करेंगे पहले हम लेंगे निकालेंगे factor फैक्टर मतलब गुरन खंड फैक्टर निकालना मने सबसे पहले अगर हमको मत्तम समाप वर्तक निकालना है तो पहले हम फैक्टर निकालने के बाद हम इनके common factor निकालेंगे और उन में से जो सबसे बड़ा है उसको ले लेंगे तो यह हमारा मत्तम समाप वर्तक आ जाएगा पहले हम गुरन खंड करेंगे गुरन खंडों में से जो कामन निकलेंगे अब यहां पर बस एक चीज़ ध्यान देनी होगी महत्तम निकालते वाक्त लगोत्तम में जितने प प्योग करेंगे देखते हैं यह देखिए हमने गुरन खंड विद से पहले हमने दो से भाग देके हमने गुरन खंड निकाला तो च्छे का है एक दो और तीन इसकी गुरन खंड निकल के आए नौ का निकाला तो यह निकल के आए इसमें देखिए एक कामन है और इसमें ती मैंने का दोनों में उभाइनेश्ट तो एक और तीन है अब देखिए लगुत्तम में हम क्या करते थे तो भी ले लेते थे तीन को तो अगर हम इन चीजों की चर्चा एक कच्छा कच्छ में एक संबाद के रूप मिलाएं कि बताओ दोनों में लगुत्तम और महत्तम समापवर अब तक में बेसिक अंतर क्या है बच्चे जिस दिन अच्छी चर्चा करेंगे डिसकसन में भाग लेंगे उनकी इस कांसेप्ट अपने आप में इस पश्ट होंगे तो अब बात आती है हमने का था लह सी है तो हमने गुरंखन निकाल लिया फिर कामन निकाल लिया अब आता है तो नियम वही कहता है पहले हम गुरंखन निकालेंगे गुरंखन निकालने के बार हम कामन कामन हम तीनों में देखेंगे लगुत्तम में अगर हमें दो में भी कामन मिल गया था तो हमने ले लिया था लेकिन महत्तम में अगर तीनों में कामन नहीं है तो हम उसको छोड़ तो इस तरह हम देखते हैं कि कामन जो इनका फैक्टर निकल गया है एक और तीन इन दोनों में सबसे बड़ा कौन है तीन है तो जो है छै नौ और बारा का तम समाप वर्थ तक जो है तीन होगा अब अब देखते हैं हम एक नया मैथड यह हमारे किताबों में नहीं है लेकिन मुझे लगता है कि हमें इसके भी जानकारी होना चाहिए तो जैसे मैंने कहा कि आठ और बारा का महत्तम समाप वर्थ निकालना है तो हम क्या करते हैं पहले बड़ी संख्या में इसे चोड़ी सं आठ जो है चार से भाग चला जाता है कि नहीं जाता तो हम देखते हैं आठ जो है चार से भाग जाता है आ जाता है फिसके बाद हम देखेंगे कि बारा में क्या बारा में चार का भाग चला जाता है तो अगर भाग चला जाता है मतलब यह है कि आठ और बारा का महत्तम तक हमारा एक हो जाता तो अब हम एक और एक्जाम पढ़ लेते हैं हमको निकालना 21 और 35 का पहले हमने बता है इसको घटा देंगे 35 माने से 24 आया अब देखिए 14 थोड़ा बड़ी संख्या है तो इसके हम थोड़ा गुरंखंड कर देंगे अब देखिए 2 तो पहले हम 2 को आघने जाता तो इसलिए हम 35 को दो को हम छोड़ देगे अब हम आयेंगे साध के अब देखिए 7 का पहला 35 में देते हैं तो साथ का भाग चला जाता है तो यहां पे भी 7 का भाग चला जाता ता मतलब जो साथ है वह हमारा महत्तम समाव वर्तफ होगा तो यह नए ढंका तो अगर हम इस पकार करेंगे तो यह और भी पैटर यूट के उससे भी हमारे लिए काफी पड़ता है तो इस तरह है वही उसी को तीसरा 18 और 37 है अब देखिए जब 18 30 करते हैं तो 19 आता है 19 से ना तो 18 भाग जाता है ना 37 तो ऐसी इस्तित में मैंने पिछले को प्रस्ट नहीं बता दिया था कि ऐसी कंडिशन में हमें जो हमारा है महत्म समापवर तक एक हमें प्राप्त होगा अगर अब एक और है इसी मैंतर में आगर हमारे सामने तो उसका सीधा वही पैटर्ण यूज करेंगे बड़ी संख्या में से एक बार 25 चोड़ी संख्या करना दिजी तो पांच आया तो अब तो इतना मानूं सालिस वी डिपाइड होता है पांच से पचास भी तो इस प्रकार से अगर हमारे पर तीन संख्या है चार संख्या है तो हम उसी पैटर्ण को करके हम महत्तम समापवर तक निकाल सकते हैं यह उसी उसी बेस्ट है और कॉस्चन साइं अब इसका जो हम कहते हैं कि जो हम कपातेंगे अब क्या करेंगे यहां Iz a को रखेंगे और कितनी भार में अश्ण को लाक्त only होड़ देंगे तो देखिये हमने ली लिए तो देखिए द्रख्यम गांगेंगे उख भारा अभ देखिए चार बचलार के बची 6 की तो अब इस समय देखते हैं कि या बड़ी है अब ब्लू कलर वाली इस टिप को इसको पर रखेंगे तो हमने लिया 6 की उसको पर बलू रखा तो हमारे पास अब रेड की बचे दो टुकड़े तो हम दो रेड के लिए लेगे और बलू को बचा के रखेंगे अब हम बढ़ा तो हमारे पास यह तो रेड़ वाले को इसकूपर रखेंगे देखिए यह हमने रखा और यह पूरी तरह से इसको ठख लिया तो मतलग यहां पे दो जो है महत्तम समापवर्थ तक होगा इसको मैं एक बार और रिपीट करना चाहूंगा कि अगर हम 16 और 6 का महत्तम समापवर्थ निकाल तो पहले एक 16 की स्टिप लेंगे और एक हम लेंगे 6 की और चोटी वाले स्टिप को इसको उपर रखते हैं ऐसे रखते हैं ताकि वो ढख जाए लेकिन ढखे तो पूरा यह नहीं कि आपके कुछ बच जा तो तब भी हम ढखते हैं तो दे वाले को ऊपर रखेंगे और दिखैंगे ड्रकलिया कि दो पार्ट बच गाए इसको हम अलग कर लेंगे तो दो वर में नहां बूप वाली को रखेंगे इसको ऊपर तो इस को दखताнут पूरी तरह से मतलब अब दो दो ूर से recreate लता और यह नहां जो है हनारा महात्तम समाफ वरत होगा. अब इसमें मैं दो मिनट और रही है, चुकि बश्वाचा हम करेकames, आखिर हमने बात की ना लगुत्त अ महत्तम समाफ वरतार गुंगे, तो अकसर देखें, हम सुनते हैं, कि जैसे दो टेंगर में, एक टेंकर में 850 लीटर और दूफरी टेंकर में 680 लीटर मिट्टी का तेल आता है यह मालूम है तो हमको एक ऐसा बरतन चाहिए यह अगर आप देखें अक्सर हमारे गाउं के पुराने लोग हमसे पूंचा करते थे कि ऐसा बरतन क्या हो सकता है अधिक्तम बड़ा बरतन जिससे अगर हम नापें तो हम दोनों में पूरा पूरा तेल भर पाएं मतलब फिर देख लिए एक टैंकर में 680 लीटर तेल के उप 680 लीटर आता है एक में 850 लीटर आता है तो ऐसा कौन सा पैमाना बनाएं सबसे अगर उसके माद्या से में तेल डालें तो वह पूरी तरह से तो हम करने हैं बड़ा से बड़ा अधिक्तम धाज्टा का तो जब बड़े से बड़े की बात करें तो वहां पर महत्तम समापुवर्द तक आ जाता है यह ध्यार रखना है मैं इसके करने के अभी बात नहीं अब मैं बात करूंगा एक अंगला प्रस्टन है कि सुवह के समय तीन दोस्त घूमना चालू करते हैं तीनों के जो हैं जो लंबाईयां है कदमों की एकी 80 सेंटीमीटर एकी 85 है और एकी 90 है इन तीनों ने जब चलना चाहते हों कि बताओं वह कौंट से लंबाई होगी जिस तो लगुत्तम और महत्तम समापवर्त का हमारे धैनिक जीवर में भी बहुत बड़ा उपयोग है जिनके माध्याम से चर्चा कर सकते हैं तो जैसे कि हम और देली लाइव की समस्याओं से कैसे जोने तो यह कुछ चीजें के हम अगर काम करें तो मुझे लगता है कि हमाई समझ में आएगा इसमें एक चीज और छूटी है कभी मौका मिलेगा तो जुरूर हम चर्चा करेंगे क्योंकि एक बड़ी समस्चा आती है कि हमारे जो डिवीजिबिल्टी रूल करता है कि कौन सी संख्या को हम देखते ही बता अगर जैसे हम लोग प्रेक्टिकली देखना अगर किसी चीज को अगर हम प्रैक्टिकली देख पाएं तो होता क्या वह याद रहता है बहुत लंबे समय तक याद रहता है अब पढ़ लेते हैं उस समय तक हो सकता है दिमाग में आ गया फिर उसका निकल जाता है लेकिन प्रैक्टिकली कोशिश की जाती है कि आप उसको रियलाइज कर सकते हैं कि होता क्या है तो आपने बहुत अच्छी तरीके से बच्चों को एक्स्प्लें किया कि प्रैक्टिकली कैसे समझ सकते हैं अगर बच्चे इसको खुद करने की कोशिश करेंगे अपने पैरेंट्स के साथ अपने टीचर के साथ तो उनको और भी अच्छा लगेगा और उनको भुष में भी फायदा होगा उसका तो बहुत-बहुत धन्यवाद अच्छा लेक्टर देने के लिए रावेन जी से किि आप की पूरी टीम हमारे सकारकम को बहतर तरीकर से संचारित करें हैं और अव्जित कर दोविए से जुड़े हूए हैं जो मैं सब का आभार्वेट करता हूँ साथ में एपने डायट के IMM का जो हमारे स्कारक्न में जूड़ी के अधिकारियों से अन्रोथ करूँगा या इस लिंक से अधित विद्धिक संख्या में विद्धियार्थियों को जोड़िए यह दिकत्पैकार्ण से कोई विद्धियार्थी इसको नहीं देख पा रहे हैं तो बाद में कभी भी आप IIT के यूटूब चेनल पर जा करके इस क के लिए डाक्टर एकगर साब का अनुद बहुत भी बहुत बहुत तरीके से हमारे प्रदेश के विद्धियार्थियों को समझाया धन्यवाद सब्सक्राइब जोड़ता हूं मैं डाक्टर गर्ग जी को फिर दन्यवाद करता हूं और उसी के साथ मैं अपने टीम का भी धन वाओ जी डक्टर को सवाहा जी हो रूसके साथ हमारे जो टेकनिकल सपोर्ट दे रहे हमें प्रवीन हैं और जो पोस्टर और जो अधर चीजे हैं नीरस्वन पर देखें इसको और लोग के पास पहुंचाएं और बच्चों के पास इस लिंक को पहुंचाएं तो उनको भी अच्छा लगेगा और उनको प्रैक्टिकली उसको रियलाइज करने की कोशिश करने की क्या हो रहा है तो जिस तरीके साथ आज चर्चा हुई आगे भी हम कुछ नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट वुद्वार को फिर एक नए विश्य को लेकी आएंगे और उसको भी अच्छी तरीके से आपके साम करने की कोशिश करें लिए इसी के साथ हम अपने वार्नी को विराम देते हैं जैहिंद जैहिंद प्रवीश क्लोज दो कर दो